नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप UPTET 2014 प्रश्न पत्र के चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी यानी कि बाल विकास और शिक्षण विधि पार्ट का कंप्लीट PAPER SOLUTION देखने जा रहे हैं। अगर अभी तक जितने भी UPTET के पेपर हुए हैं सभी वर्षों को मिलाकर के उन सब का कंप्लीट PAPER SOLUTION आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। अभिप्रेरणा का वर्गीकरण कैसे होता है ये हमसे पूछा जा रहा है। पहला ही प्रश्न इसका विवादित प्रश्न है, क्योंकि अभिप्रेरणा को कई मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से वर्गीकृत किया है, यानी कि बांटा है। अब यहां पर किसी स्पेसिफिक मनोवैज्ञानिक के द्वारा क्या बोला गया है वो नहीं पूछा गया है, बल्कि जनरल पूछ लिया गया। और विकल्प भी देखिए बिल्कुल भ्रामक दिए गए। पहला दिया गया स्वाभाविक और कृत्रिम, तो ये भी सही उत्तर है। और कम महत्वपूर्ण और अधिक महत्वपूर्ण, तो ये किसी ने नहीं बताया है। अभिप्रेरणा तथा प्रलोभन, तो ये भी गलत है। जन्मजात तथा अर्जित, ये भी सही है। अब अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से वर्गीकृत किया। जैसे कि अगर मैं पहले आपसे बात करूं थॉमसन के अनुसार, तो थॉमसन ने दो प्रकार के अभिप्रेरणा बताए थे। पहला स्वाभाविक अभिप्रेरणा, और इसे ही प्राकृतिक अभिप्रेरणा के तौर पर उन्होंने कहा था, और दूसरा कृत्रिम या फिर अस्वाभाविक अभिप्रेरणा कहा था। ये थॉमसन का वर्गीकरण था, तो थॉमसन के अनुसार तो ये सही है, ठीक है। इसके बाद से मॉस, जो मास्लो थे उनके अनुसार, अब्राहम मास्लो जो थे उनके अनुसार जो अभिप्रेरणा था उनको उन्होंने दो भागों में बांटा। पहला जन्मजात अभिप्रेरणा, जैसे कि भूख हो गया, प्यास हो गया। अब किसी को भूख लगी है तो भोजन के लिए वो मोटिवेट कैसे होता है? वो तो जन्मजात है ना, उसे बाहर से मोटिवेशन की जरूरत थोड़ी है कि तुम्हें भूख लगी है तुम खाना खाओ, तुम कर सकते हो, तुम खा सकते हो, इस प्रकार के बाहर की मोटिवेशन की तो जरूरत है नहीं, वो जन्मजात होती है, ठीक है। तो ये अब्राहम मास्लो ने बताया था कि पहला जन्मजात अभिप्रेरणा होता है और दूसरा अर्जित अभिप्रेरणा होता है। तो मास्लो के अनुसार ये वाला विकल्प सही है। इसके अनुसार, इसके अलावा गैरेट ने भी अभिप्रेरणा को तीन भागों में बांटा। पहला जैविक अभिप्रेरणा बताया था जिसमें भूख, क्रोध, भय, नींद ये सभी बातें बताई थी। उसके बाद से सामाजिक अभिप्रेरणा बताया था जिसके अंतर्गत आत्मा, आत्म सुरक्षा, सम्मान, प्रेम, सहयोग ये सब बताया था। और तीसरा मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरणा बताया था जिसमें पलायन करना, जिज्ञासा, ये सभी चीजों को उन्होंने बताया था। तो यहां पर आप देखेंगे कि अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों का अलग-अलग वर्गीकरण है और प्रश्न में दो मनोवैज्ञानिकों के अनुसार दो विकल्प यहां पर सही हो रहे हैं। इसलिए आयोग इस प्रकार की गलतियां प्रत्येक वर्ष करता है। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि जानबूझ करके ये प्रश्न तो नहीं शामिल किए जाते हैं, क्योंकि कोई भी नॉर्मल बीएड बीटीसी वाला बंदा इसको बता सकता है कि ये प्रश्न विवादित हो सकता है भविष्य में जाकर के, और इसीलिए UPTET के प्रत्येक वर्ष के पेपर कोर्ट में जाते ही जाते हैं। क्या जरूरत थी इस प्रकार के प्रश्न को देने की, और अगर जरूरत थी भी तो आप यहां पर स्पेसिफिक मनोवैज्ञानिक के अनुसार पूछ सकते थे, तब इसका एग्जैक्ट एक आंसर होता। हालांकि जो आंसर की था उसमें इन्होंने ऑप्शन नंबर सी को माना है, जन्मजात तथा अर्जित, ठीक है। हालांकि ये पहला वाला विकल्प भी यहां पर सही था, लेकिन ये विवादित चीजों को कहीं ना कहीं आयोग की गलतियों की वजह से मामले कोर्ट में चले जाते हैं, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर पहला और तीसरा दोनों सही है, लेकिन आयोग ने यह वाला माना था, ऑप्शन नंबर सी सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है, किस प्रकार का स्थानांतरण हो सकता है ये हमसे पूछा जा रहा है। सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि सीखने का स्थानांतरण होता क्या है। जब एक परिस्थिति में आपने किसी एक कॉन्सेप्ट को सीख लिया, अब किसी दूसरी परिस्थिति में उसी कॉन्सेप्ट का प्रयोग करते हुए आप दूसरे कॉन्सेप्ट को सीख रहे हैं, तो इसे ही बोलते हैं सीखने का स्थानांतरण। यानी कि एक चीज जो आपने सीख लिया है उसका दूसरे चीज को सीखने में उसका प्रयोग करना, ठीक है, इसे बोलते हैं सीखने का हस्तांतरण। अब यहां पर किस किस प्रकार के हस्तांतरण हो सकते हैं ध्यान से समझिएगा। अगर मैं आपसे ये बोलूं कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है, ये कॉन्सेप्ट मान लीजिए मैं आपको बताया और आपने ये कॉन्सेप्ट सीख लिया कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। उसके बाद से मैं आपको एक प्रश्न दूं कि मान लीजिए ये एक त्रिभुज है जिसमें इससे ये मान लीजिए 40 अंश का है, ये मान लीजिए 60 अंश का है, तो ये कितने अंश का होगा? तो अगर आप इस कॉन्सेप्ट का प्रयोग करते हुए इस प्रश्न को सॉल्व कर ले रहे हैं, यानी कि ये जो परिस्थिति थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि त्रिभुज के तीनों अंतों कोणों का योग 180 अंश होता है, उसका प्रयोग करते हुए अगर आप इस कोण का मान निकाल पा रहे हैं, यानी कि आपका सीखने का स्थानांतरण पॉजिटिव तौर पर हुआ है, सकारात्मक तौर पर हुआ है, क्योंकि आप इसको प्रश्न को सॉल्व कर पा रहे हैं, तो ये सकारात्मक हस्तांतरण हो जाएगा। इसके बाद से नकारात्मक हस्तांतरण भी होता है, इसमें क्या होता है ध्यान से समझिएगा। अमेरिका में क्या होता है कि जो फोर व्हीलर होते हैं उसके जो स्टीयरिंग होते हैं, स्टीयरिंग जो होते हैं वो किस साइड में होते हैं, वो आपके लेफ्ट साइड में होते हैं, वो लेफ्ट साइड में होते हैं। लेकिन इंडिया में अगर बात करें तो वो स्टीयरिंग कार में जो होता है वो राइट साइड में होता है। अब मान लीजिए कि इंडिया का कोई आदमी अमेरिका में जाकर के कार ड्राइव करेगा तो निश्चित तौर पर उसको प्रभावित होगा। क्यों प्रभावित होगा? क्योंकि वो अभी तक प्रैक्टिस में था राइट हैंड से, राइट हैंड में स्टीयरिंग को एक तरीके से हैंडल करने के संदर्भ में। लेकिन अगर वो अमेरिका गया और वहां पर ड्राइव कर रहा है तो जाहिर सी बात है जो कुछ भी उसने इंडिया में सीखा है वो उसको निगेटिव तौर पर प्रभावित करेगी, क्योंकि उसका एक तरीके से पूरा प्रैक्टिस राइट हैंड स्टीयरिंग पर है। इस वजह से जो इंडिया में उसने सीखा है वो उसको नकारात्मक तौर पर प्रभावित करेगी लेफ्ट हैंड स्टीयरिंग को सपोर्ट करने में, इसलिए नकारात्मक स्थानांतरण भी होता है। इसके अलावा मान लीजिए कि आपने फिजिक्स पढ़ लिया है, आपने फिजिक्स सीख लिया है, अब आप इतिहास पढ़ रहे हैं, तो क्या फिजिक्स जो आपने एक परिस्थिति में सीखी थी वो आपको इतिहास को सीखने में मदद करेगी? नहीं मदद करेगी, क्योंकि दोनों का कोई रिलेशन ही नहीं है, इसलिए शून्य स्थानांतरण भी होता है। तो तीनों विकल्प यहां सही है, तो तीनों तो हम लोग टिक कर नहीं सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी ये सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? तो अंतर्दृष्टि क्या होता है सबसे पहले इसको समझते हैं। तो किसी परिस्थिति को संपूर्ण रूप से देखने पर अचानक से उसका सॉल्यूशन मिल जाना, अचानक से उसका हल मिल जाना, इसे हम लोग अंतर्दृष्टि कहते हैं, जिसे आप सूझ के सिद्धांत भी कहते हैं। यानी कि अचानक से आपके दिमाग की बत्ती जली खट्ट से और तुरंत आपको हिंट मिल गया कि हाँ इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है।
तो ये किसने दिया था? ये गेस्टाल्टवादियों ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आपने पढ़ा होगा कोहलर का सिद्धांत, जो कि सूद सूज का सिद्धांत है, उसमें उन्होंने चिंपैंजी पर प्रयोग किया था। एक पिंजड़े में उसको बंद कर दिया और बाहर केला रखा हुआ था। अब चिंपैंजी बहुत प्रयास किया केला लेने के लिए, लेकिन वो ले नहीं पाया। अचानक से उसके दिमाग की बत्ती जली कि उसके बगल में जो छड़ी रखी थी, उस छड़ी को लेते हुए वो केले को खींच लिया और वो केला खा गया। इसी प्रकार से दूसरा प्रयोग उन्होंने क्या किया था कि आ, कुछ ऊंचाई पर एक केला टांग दिया जिस पर वो चिंपैंजी नहीं पहुँच पा रहा था और उसके उसी पिंजड़े में बड़ा सा पिंजड़ा था जिसमें मेज रखा हुआ था। तो अचानक से उसके दिमाग की बत्ती जली और वो क्या किया कि मेज पर चढ़ करके मेज को लाया केले के नीचे और मेज पर चढ़ करके केला ले लिया। यानी कि ये अंतर्दृष्टि या फिर सूझ का सिद्धांत गेस्टाल्टवादी ये मानते थे कि जो भी समस्या है उसको संपूर्ण तौर पर एक परिस्थिति के तौर पर देखते हुए, संपूर्ण रूप में देखते हुए अचानक से दिमाग की बत्ती जलती है और अचानक से सूझ आता है। ठीक है, इसी का, इसी को अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कहते हैं या फिर सूझ का सिद्धांत कहते हैं। तो ये आ, सीखने की व्याख्या कौन करता है? तो ये गेस्टाल्टवाद करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया? निरर्थक शब्द क्या होते हैं? जिसका डायरेक्टली कॉन्सेप्ट से कोई लेना देना नहीं होता है, लेकिन आप उसको सीखने के लिए या फिर उसको लंबे समय तक रिटेन करने के लिए, धारण करने के लिए उन निरर्थक शब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे कि मैं आपसे पूछूँ कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, प्रोटॉन की खोज किसने की थी और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, तो शायद आप में से बहुत लोगों को याद नहीं होगा क्योंकि आपने बहुत पहले पढ़ा होगा। ठीक है, तो इसका एक ट्रिक होता है, ईंटा पर नाचे, ईंटा पर नाचे। तो देखिए, ई से हो गया इलेक्ट्रॉन और टा से हो गया टॉमसन, प से हो गया प्रोटॉन और रॉ से हो गया रदरफोर्ड, न से हो गया न्यूट्रॉन और च से हो गया चैडविक। तो इस तरीके से हमने क्या किया, निरर्थक शब्दों का प्रयोग करके हमने इस कॉन्सेप्ट को सीखा कि ईंटा पर नाचे का मतलब क्या हो गया कि इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन ने की थी, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। तो ये तो निरर्थक शब्द है ना कि ईंटा पर नाचे, इसका कोई अपना अलग तो मतलब है नहीं। इन निरर्थक शब्दों का प्रयोग हमने किसी कॉन्सेप्ट को सीखने के लिए किया, इसी को बोलते हैं निरर्थक शब्दों का प्रयोग करना सीखने की सामग्री के रूप में। ठीक है, अब हमसे यह पूछा गया कि यह सिद्धांत किसने दिया है, तो देखिए यहां पर एबिंगहॉस के द्वारा एक महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया गया था कि किस प्रकार से हम चीजों को भूलने लगते हैं। जैसे कि उन्होंने ग्राफ एक बताया था, यहां पर मैं बना रहा हूं, देखिए यहां पर इस पे उन्होंने टाइम को रिप्रेजेंट किया था और यहां पर उन्होंने प्रतिशत में रिटेंशन को डिनोट किया था। रिटेंशन यानी कि कब तक हम चीजों को धारण करते हैं। तो मान लीजिए यहां पर जो उनका ग्राफ था वो कुछ इस प्रकार से था, ऐसे, मतलब कि हम पहले दिन किसी चीज को सीख रहे हैं, पहले दिन किसी चीज को सीख रहे हैं तो हम 100% सीख चुके हैं।
अब धीरे धीरे एक्सपोनेंशियली वो चीज़ें हम लोग भूलने लगते हैं, वो चीज़ें हम लोग भूलने लगते हैं धीरे धीरे। देखिए समय के साथ ये जो धारण करने की शक्ति है वो धीरे धीरे कम हो रही है, यानी कि एक कॉन्सेप्ट अगर आप एक बार सीख चुके हैं तो वो आप समय के साथ एक्सपोनेंशियली उसको भूलेंगे ही भूलेंगे, फॉरगेट करेंगे ही करेंगे। इसके लिए उन्होंने ये बताया कि हमें समय के साथ यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर आया हम भूल करके यहाँ पर, जैसे यहाँ पर मान लीजिए आपने हंड्रेड परसेंट सीख लिया, अब दो चार दिन के बाद जाहिर सी बात है आप हंड्रेड परसेंट आपको वो सभी चीज़ें याद नहीं रहेंगी, कॉन्सेप्ट याद नहीं रहेंगी। तो उन्होंने क्या किया कि जैसे हम यहाँ तक पहुंचे, फिर उन्होंने रिवीजन किया, फिर हम यहाँ तक पहुंच गए। अगली बार जब वो भूलेगा तो ये पूरा इस स्तर तक नहीं आएगा, बल्कि इसके थोड़ा सा ऊपर ही रहेगा। फिर अगर रिवीजन कर लिया गया तो फिर वो इस स्तर तक पहुंच गया, फिर अगली बार जब गिरेगा तो इस स्तर से थोड़ा ऊपर ही रहेगा, यानी यहाँ तक रहेगा। फिर रिवीजन किया, फिर ऊपर पहुंच गया, अगली बार जब गिरेगा तो इस स्तर से ऊपर गिरेगा, यानी यहां तक, उसके बाद से ऐसे चलेगा। तो उन्होंने ये बताया कि लगातार रिवीजन के माध्यम से अगर एक ही चीज को हम लोग बार-बार प्रयास करके माध्यम से सीखते हैं, यानी कि जो चीज आपने सीख लिया, कॉन्सेप्ट सीख लिया, अगर बार-बार आप उसे रिवाइज करेंगे तो लंबे समय तक रिटेन कर पाएंगे, यानी उसे धारण कर पाएंगे, यानी वो आपकी मेमोरी में रहेगी। तो ये किसके द्वारा सिद्धांत दिया गया था? ये एबिंगहॉस के द्वारा सिद्धांत दिया गया था। और इस सिद्धांत के अनुसार कि हम एक कॉन्सेप्ट को लंबे समय तक धारण रखें, इसके लिए उन्होंने निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया। निरर्थक शब्द क्या होते हैं मैंने आपको बता दिया कि जिस प्रकार से एक कॉन्सेप्ट की इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन का खोज किसने किया, इसको ट्रिक के माध्यम से, निरर्थक शब्दों के माध्यम से आप याद कर सकते हैं कि ईंटा पर नाचे, ठीक है। तो ये किससे जुड़ा हुआ है? ये डायरेक्टली जुड़ा हुआ है एबिंगहॉस से। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सीखने के नियम किसके द्वारा दिए गए हैं? तो ये थॉर्नडाइक के द्वारा दिए गए हैं। इन्होंने सीखने के दो प्रकार के नियम दिए, पहला मुख्य नियम और दूसरा गौण नियम। मुख्य नियम के अंतर्गत उन्होंने तीन प्रकार के नियम दिए। पहला उन्होंने बताया तत्परता का नियम, यानी कि जब कोई बालक सीखने के लिए तत्पर होता है तब उसका अधिगम अर्थपूर्ण होता है, यानी कि बालक की खुद की इच्छा होनी चाहिए सीखने के लिए। दूसरा उन्होंने नियम दिया अभ्यास का नियम, यानी कि एक चीज को अगर हम लोग लंबे समय तक धारण करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है हमें बार बार उसका प्रैक्टिस करना पड़ेगा, यानी अभ्यास करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि अभ्यास जो होता है वो व्यक्ति को कुशल बनाता है, practice makes a man perfect आपने सुना होगा, तो ये अभ्यास के नियम के अंतर्गत आता है, ठीक है। तीसरा नियम उन्होंने दिया था प्रभाव का नियम, यानी कि जो कुछ भी व्यक्ति करता है अगर उसका परिणाम हितकर हुआ, यानी कि बच्चे को कुछ एक तरीके से पुनर्बलन टाइप का मिल रहा है, तो ये कहीं ना कहीं वो बच्चा उस काम को बार बार दोहराना चाहेगा, इसी को बोलते हैं प्रभाव का नियम। और इसके अलावा ये तीन नियम जो थे वो मुख्य नियम के अंतर्गत आते हैं। और इसके अलावा गौण नियम उन्होंने जो दिया था वो पहला होता है मनोवृत्ति का नियम, दूसरा बहु अनुक्रिया का नियम, तीसरा आंशिक क्रिया का नियम, चौथा अनुरूपता का नियम और पांचवा संबंधित परिवर्तन का नियम। तो ये सभी जो नियम दिए गए हैं वो सीखने के नियम, ये किसके द्वारा दिए गए हैं? थॉर्नडाइक के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था, सीखना है तो सीखना क्या है? सीखने को हम लोग अधिगम भी बोलते हैं। तो अधिगम क्या होता है? अधिगम की परिभाषा ये कहती है कि हमारे प्रयास के माध्यम से जो हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है उसे हम लोग अधिगम बोलते हैं, ठीक है। पहला विकल्प देखिए व्यवहार में परिवर्तन, तो ये तो अधिगम की परिभाषा में ही है, तो ये हमारा उत्तर होगा। दूसरा देखिए अनुभव। अनुभव का मतलब क्या होता है कि जो हम प्रत्यक्ष तौर पर देख रहे हैं या फिर करके खुद अनुभव प्राप्त कर रहे हैं, और अभ्यास का परिणाम। बिल्कुल सही बात है, जब हम कुछ करेंगे यानी अभ्यास करेंगे तभी तो हमें अनुभव प्राप्त होगा, और उस अनुभव के माध्यम से हमारे व्यवहार में क्या होता है? हमारे व्यवहार में होता है परिवर्तन, और उस परिवर्तन को हम लोग बोलते हैं अधिगम, ठीक है, यानी ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, यानी कि जो कुछ भी हमने सीख लिया उसके वजह से हमारे व्यवहार में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, और कई बार ये परिवर्तन बिल्कुल स्थायी हो जाता है। जैसे कि एक बार आपने साइकिल चलाना सीखा तो आप प्रयास कर रहे थे उस साइकिल को चलाने के लिए, अब एक बार जब आपने साइकिल चलाना सीख लिया तो क्या ऐसा संभव है कि 10 साल बाद आप साइकिल चलाना भूल पाएंगे? नहीं भूल पाएंगे। यानी कि ये आपके व्यवहार में जो परिवर्तन हुआ साइकिल चलाने का, वो स्थायी परिवर्तन था। अब साइकिल चलाना वो भी तो आपने सीखा, वो भी तो अधिगम के अंतर्गत आएगा। क्यों? क्योंकि उस साइकिल को सीखने के लिए, चलाने के लिए आपने प्रयास किया था, और उस प्रयास के माध्यम से आपके व्यवहार में स्थायी रूप से परिवर्तन हो गया, तो ये भी हमारा अधिगम होता है, सीखना होता है। अब तीनों विकल्प तो टिक कर नहीं सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी ये सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहते हैं? पहला विकल्प दिया गया तत्परता। तो तत्परता का नियम थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया था। उन्होंने यह बताया था कि बच्चा जब खुद से पढ़ने के लिए तत्पर होगा तब उसका अधिगम और ज्यादा अधिक अर्थपूर्ण हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर तत्परता का जुड़ाव जो है वो शारीरिक वृद्धि या फिर विकास से नहीं है, इसलिए ये हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा विकल्प देखिए दिया गया गतिशीलता। गतिशीलता यानी कि मूवमेंट की बात की जाती है। तो अगर एक बच्चा एक जगह से उठ करके दूसरी जगह चला गया तो उसमें शारीरिक मूवमेंट हुआ, शारीरिक मूवमेंट हुआ, लेकिन ये वृद्धि नहीं होता है, बल्कि एक जगह से दूसरे जगह जाना, किसी भी प्रकार की गतिशीलता इसके अंतर्गत आएगी, तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हमसे वृद्धि और विकास के बारे में पूछा गया था, तो ये भी उत्तर नहीं होगा। आनुवांशिकता तो आप लोग जानते ही हैं कि जन्म के समय जब बच्चे को माता पिता से जो गुण प्राप्त होते हैं उसे आनुवांशिकता बोलते हैं, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर बी। देखिए अभिवृद्धि, अभिवृद्धि को अंग्रेजी में ग्रोथ कहते हैं, यानी कि शारीरिक विकास क्या होता है, ग्रोथ होता है। जैसे कि बच्चे की हाइट पहले एक फुट, दो फुट, तीन फुट थी, अब बढ़ करके चार फुट हुई, पांच फुट हुई, तो ये क्या हो रहा है, उसके शरीर में वृद्धि हो रहा है और उसके शरीर का विकास हो रहा है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग ग्रोथ बोलते हैं, या फिर इसी को हिंदी में अभिवृद्धि बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक प्रक्रिया है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रॉस के द्वारा। ये स्टेटमेंट रॉस के द्वारा दिया गया है, विकल्प नंबर डी सटीक उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? पहला दिया गया सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, तो ये तो विकल्प बिल्कुल गलत है, क्योंकि प्रत्येक बच्चे इंडिविजुअल डिफरेंसेज लिए होते हैं। अब ये इंडिविजुअल डिफरेंसेज जनरेट कैसे होता है?
बच्चे का जन्म जब परिवार में हुआ तो उनके माता-पिता के द्वारा जो उनको गुण मिलते हैं उसे हम लोग आनुवांशिकता बोलते हैं। अब केवल आनुवांशिकता रिस्पॉन्सिबल नहीं है, क्योंकि एक परिवार में अगर जुड़वा बच्चे पैदा हुए जिसमें माता-पिता के गुण तो समान होंगे, लेकिन एक का परवरिश अच्छे माहौल में हो रहा है और दूसरे का परवरिश अच्छे माहौल में नहीं हो रहा है, तो जाहिर सी बात है उनका विकास प्रभावित होगा। यानी कि जो विकास होता है वो केवल आनुवांशिकता पर ना निर्भर करके पर्यावरण के अंतःक्रिया पर निर्भर करता है, ठीक है। तो कि सारे बच्चे एक जैसे होते हैं तो ये विकल्प बिल्कुल गलत हो गया, क्योंकि प्रत्येक बच्चे इंडिविजुअल डिफरेंसेज होते हैं, प्रत्येक बच्चे में व्यक्तिगत विभिन्नता होती है। दूसरा देखिए, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं तो ये भी गलत है। प्रत्येक बच्चे इंडिविजुअल डिफरेंस रहेगा ही रहेगा, चाहे थोड़ा सा ही अंतर क्यों ना हो, अंतर रहेगा ही रहेगा। तीसरा देखिए, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं तो ये भी गलत है, एक ही विकल्प बच्चा, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। अब प्रत्येक बच्चा कुछ ना कुछ यूनिक प्रॉपर्टी उसमें होती है, प्रत्येक बच्चा अलग होगा, चाहे वो जुड़वा ही क्यों ना हो, अपने जुड़वा भाई से वो अलग होगा, क्योंकि एक बच्चे को अलग वातावरण मिल सकता है, दूसरे बच्चे को अलग वातावरण मिल सकता है। अब मान लीजिए कि एक बच्चा, जुड़वा बच्चे पैदा हुए तो एक अच्छे संगति में है, मतलब कि अच्छे दोस्तों के बीच रह रहा है, दूसरा गलत दोस्तों के बीच रह रहा है, तो उसका डेवलपमेंट उसी हिसाब से ही तो होगा। तो यहाँ पर प्रत्येक बच्चे का विशिष्ट होता है विकास, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है। तो बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु क्या है? तो आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं। तो दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर बी में बात की गई है बालक। बालक आज बाल मनोविज्ञान के केंद्र बिंदु में होता है, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर बी बालक, इसका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं। स्मृति का मतलब कि जो कॉन्सेप्ट बच्चे ने सीख लिया है वो कहीं ना कहीं जाकर के उसके माइंड में स्टोर तो होगा ना, तभी तो वो, जैसे कि दो प्लस दो बराबर बच्चे ने चार सीख लिया है, तो जब बच्चे से पूछा जाएगा कि तीन प्लस तीन क्या होगा, तो जिस कॉन्सेप्ट के अंतर्गत इसने इसे सॉल्व किया था उसी कॉन्सेप्ट का प्रयोग यहां पर भी करेगा और ये कॉन्सेप्ट उसके माइंड में सेव होगा। यानी कि जब जरूरत पड़े तो उस चीज को रिकॉल करना, रिकॉल करने की आवश्यकता पड़ेगी, इसलिए उसको कहीं ना कहीं स्टोर करके रखना होगा। यानी उसकी स्मृति उसके माइंड में जो चीज़ें स्टोर होकर के रहेंगी उसकी विशेषता हमसे पूछी जा रही है कि बच्चे के स्मृति की विशेषता क्या होनी चाहिए। पहला दिया गया शीघ्र पुनः स्मरण, तो ये तो बात बिल्कुल सही है। जब जरूरत पड़े, जैसे कि बच्चे को तीन प्लस तीन जोड़ना है तो अब जरूरत पड़ी कि किस विधि का प्रयोग करें, तो जाहिर सी बात है शीघ्र पुनः इसका स्मरण करने की प्रॉपर्टी उसमें होनी चाहिए कि हाँ हमें इस विधि के तहत इसका उत्तर निकालना है। दूसरा दिया गया शीघ्र पहचान। देखिए बच्चे किसी भी व्यक्ति को या फिर किसी भी वस्तु को कैसे पहचानते हैं? जीन पियाजे ने बताया था कि बच्चा जो कुछ भी देखता है उसका एक इमेज स्कीमा के तौर पर उसके माइंड में सेव हो जाता है। जैसे कि स्कीमा क्या होता है ध्यान से समझिएगा। जिस प्रकार से आपके मोबाइल में अलग-अलग फाइल के लिए अलग-अलग फोल्डर्स बने हुए हैं, जैसे कि एम पी थ्री गाने का अलग फोल्डर, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट का अलग फोल्डर, आपके वीडियो गाने का अलग फोल्डर, उसी प्रकार से प्रत्येक वस्तु का बच्चे के माइंड में अलग अलग फोल्डर बना होता है इंफॉर्मेशन को सेव करने के लिए, और इसी अलग अलग इंफॉर्मेशन के फोल्डर को जीन पियाजे ने स्कीमा नाम दिया था। अब कोई भी बालक अपनी माता को कैसे पहचानता है, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार जब भी देखेगा तो तो वो उसकी माता का जो इमेज है वो स्कीमा के तौर पर उस बच्चे के माइंड में सेव हो चुका है। अब जब बच्चा अगली बार उसे देखेगा तो वो उसका जो माइंड होता है वो सिग्नल भेजता है कि हाँ ये स्कीमा से मैच हो रहा है और ये आपकी मदर है, आपकी माता है। इस प्रकार से बच्चा पहचानता है। कई बार देखिएगा कि आप किसी व्यक्ति विशेष से बहुत दिन बाद मिल रहे हैं, बहुत सालों बाद मिल रहे हैं, तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो इमेज रहती है, लेकिन आप तुरंत रिकॉल नहीं कर पाते कि यार इसे कहाँ देखा है, याद नहीं आ रहा, लेकिन देखा जरूर है। तो वही होता है कि जब इमेज बहुत पुरानी हो जाती है, मतलब कि आपके स्कीमा में, तो आपको पहचानने में दिक्कत होने लगती है। तो शीघ्र पहचानना यह भी अच्छी स्मृति का विशेषता है, क्योंकि आप अगर रिकॉल कर पा रहे हैं तो तभी तो शीघ्र पहचान पाएंगे। तो ये भी बात बिल्कुल सही हो गई। तीसरा देखिए, अच्छी धारणा, ये भी बात बिल्कुल सही है। धारणा का मतलब क्या हो गया कि रिटेंशन, यानी कि एक बालक कितने समय तक किसी भी सीखी गई चीज को अपने मन में धारण करके रख पा रहा है, तो इसे बोलते हैं अच्छी धारणा। तो ये भी बात इसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल सही हो जाएगी, यानी कि तीनों इसके विकल्प सही हैं। अब तीनों विकल्प तो चुन नहीं सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी ये सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो संवेग को अंग्रेजी में हम लोग क्या बोलते हैं, इमोशन बोलते हैं। अब देखिए, मोशन का मतलब होता है गति, गतिवान होना, और ई का मतलब होता है अंदर से, यानी कि बच्चे के अंदर जो गतिमान स्थिति होती है उसे ही हम लोग इमोशन बोलते हैं, ठीक है। अब इसका शाब्दिक अर्थ हमसे पूछा गया था, देखिए ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है उत्तेजना या भावों में उथल पुथल, इसका बिल्कुल सटीक आंसर हो जाएगा, क्योंकि संवेग का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो वेग से युक्त होता है, अर्थात जब व्यक्ति वेगवान होकर के कोई काम करता है तो उसे ही हम लोग संवेग कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। देखिए हमसे शाब्दिक अर्थ पूछा गया था, यानी इस शब्द का अर्थ क्या है वो पूछा गया था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, कौशल सीखने की पहली अवस्था है। किसी भी स्किल को सीखने की पहली अवस्था क्या होती है, ये हमसे पूछा जा रहा है। अब अगर पहले विकल्प की बात करें, दिया गया यथार्थता यानी कि रियलिटी की बात की जा रही है, तो बच्चा बचपन में टॉम एंड जेरी देखता है और उसे यह लगता है कि रियल में जो बिल्ली होती है वो चूहे को दौड़ाती है इधर उधर, तो क्या ये वास्तविक चीजें होती हैं? देखिए उनमें क्या होता है, कई बार दोस्ती भी हो जाता है टॉम एंड जेरी में चूहे और बिल्ली में, तो ये चीजें वास्तविक नहीं है। वास्तविकता में अगर वाकई में कोई बिल्ली किसी चूहे को देख ले तो और उसके साथ दोस्ती संभव ही नहीं है, वो तुरंत उसे मार करके खा जाएगी। तो यथार्थता तो ये है, रियलिटी तो ये है कि उनके बीच दोस्ती नहीं हो सकती। लेकिन बच्चा टॉम एंड जेरी में बचपन से देख रहा है कि हाँ ये चीजें हो रही हैं, तो वो उसको सही मानने लगता है अनुकरण करने के माध्यम से। क्यों? क्योंकि वो प्रत्यक्ष तौर पर देख रहा है, टीवी में कार्टून में देख रहा है कि हाँ टॉम एंड जेरी में चूहे और बिल्ली दोस्त हो सकते हैं। तो इसका यथार्थता से कोई भी लेना देना नहीं है, क्योंकि हमसे पहली अवस्था पूछा गया। तो पहली अवस्था सच्चाई पर निर्भर नहीं होती है, बल्कि बच्चा जो कुछ भी देख रहा है, अनुकरण कर रहा है, उसे ही सीख जाता है, ठीक है। तो यहां पर यथार्थता हमारा उत्तर नहीं होगा।
दूसरा दिया गया कल्पनाशीलता, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि बच्चा जब जिस दिन से जन्म लिया उसी दिन से अनुकरण के माध्यम से सीखने लगता है, ठीक है, भले ही उसमें उस समय उस अवस्था में कल्पनाशीलता हो अथवा ना हो। समन्वय की बात की गई है, यानी कि कोऑर्डिनेशन की बात की जा रही है, सिंक्रोनाइजेशन की बात की जा रही है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा, ठीक है, ये भी निगेटिव है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर डी देखिए, अनुकरण। अनुकरण के माध्यम से बच्चा पहली, एक तरीके से पहली अवस्था होती है कौशल सीखने के संदर्भ में, क्योंकि कोई भी कौशल हो पहले हम लोग अवलोकन करते हैं। बच्चा जब कम्युनिकेशन स्किल सीख रहा है तो अपने माता-पिता का अनुकरण करके ही तो सीखता है, यानी कि अनुकरण जो होता है, अनुकरण जो होता है वो पहली अवस्था होती है किसी भी कौशल को सीखने के लिए। ऑप्शन नंबर डी सटीक उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, मानसिक आयु की प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? सबसे पहले आपको समझना होगा कि मानसिक आयु क्या होती है। देखिए, एक होता है मानसिक आयु और दूसरा होता है वास्तविक आयु, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। मान लीजिए एक कक्षा तीन में बालक है, कक्षा तीन में जब बालक होगा तो उसकी एज क्या हो सकती है, आप ध्यान से देखिएगा, छह साल पर तो वो कक्षा एक में जाएगा और कक्षा तीन की मैं बात कर रहा हूं तो तीन में इसमें जोड़ दीजिए, तो यानी कि नौ साल उसकी एज होगी, नौ साल उसकी एज होगी, ये इसकी वास्तविक एज हो गई। अब बच्चा नौ साल का है, कक्षा तीन में है, ध्यान दीजिएगा कक्षा तीन में है और उसकी आयु नौ साल है, लेकिन अगर कक्षा पांच के प्रश्नों को वो सॉल्व कर पा रहा है, कक्षा पांच के प्रश्नों को सॉल्व कर पा रहा है, तो भले ही वो कक्षा पांच के प्रश्नों को सॉल्व कर पा रहा है, लेकिन एक्चुअल एज तो उसकी नौ साल है, लेकिन मानसिक आयु यानी उसका जो एक तरीके से क्षमता है, उसकी जो क्षमता है जिस स्तर के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, उसी क्षमता के स्तर को ही हम लोग मानसिक आयु कहते हैं। जैसे कि कक्षा तीन में एक्चुअल में बच्चा था, लेकिन कक्षा पांच के प्रश्नों को सॉल्व कर पा रहा है। अब कक्षा पांच में जब बच्चा जाएगा तब उस समय उसकी एज क्या होगी, छह साल पर तो वो एक में एडमिशन ले रहा है और पांच इसमें जोड़ देंगे, यानी उस समय उसकी एज ग्यारह साल होगी। तो यहां पर बच्चे की मानसिक आयु ग्यारह वर्ष होगी और रियल एज नौ नौ वर्ष होगी। ध्यान से समझिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। बच्चा कक्षा तीन में है, कक्षा तीन में होगा तो उसकी रियल एज नौ वर्ष होगी, लेकिन अगर तीन में रहते हुए वो पांच, कक्षा पांच के प्रश्नों को सॉल्व कर पा रहा है तो उस समय उसकी जो मानसिक आयु है, यानी कि वह उसकी जो क्षमता है वो कक्षा पांचवी के बच्चे के बराबर है और कक्षा पांचवी में ग्यारह साल में बच्चा जाता है, इसलिए जो उसकी मानसिक आयु हो जाएगी वो ग्यारह वर्ष हो जाएगी और वास्तविक आयु नौ वर्ष हो जाएगी। अब हमसे ये पूछा गया है कि मानसिक आयु का जो कॉन्सेप्ट है इसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, तो सर्वप्रथम प्रयोग बिने साइमन ने किया था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि कौन सी है, ये हमसे पूछा जा रहा है। देखिए, पीएनपी जो कि यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन करती है, कितनी विवादित प्रश्नों को शामिल करती है परीक्षा में, आपको एक और उदाहरण मैं आपको देता हूं। शैशवावस्था का अगर आप अवस्था जीरो से दो साल मान करके चलेंगे तो ये प्रश्न ही गलत हो जाएगा, क्योंकि जीरो से दो साल में किसी भी बच्चे का एडमिशन होगा ही नहीं विद्यालय में जाने के लिए। और मॉन्टेसरी विधि, किंडरगार्टन विधि, खेल विधि, ये तो विद्यालय में जाकर के बच्चा सीखेगा ना।
तो ज़ीरो से दो साल हम लोग कैसे मान सकते हैं? इसलिए यहाँ पर शैशवावस्था का जो काल होगा वो हमें ज़ीरो से छह साल मान करके चलना पड़ेगा। ये हमारी मजबूरी हो गई, मजबूरी हो गई क्योंकि मॉन्टेसरी विधि, किंडरगार्टन विधि, खेल विधि का प्रयोग हम लोग प्री प्राइमरी स्कूल में करते हैं जब बच्चे की आयु तीन से छह वर्ष होती है। और ये किसमें आ रहा है? ये इस वाले रेंज में आ रहा है और ये वाला रेंज हम लोग को मजबूरी हो गई कि हम शैशवावस्था को मान करके चले। लेकिन आयोग ने 2021 के रिवाइज्ड आंसर की में यूपी टेट का जो पेपर हुआ था उसमें एनसीईआरटी के आधार पर शैशवावस्था का जो काल माना है वो ज़ीरो से दो साल माना है। अब आप खुद सोचिए कि कभी आयोग शैशवावस्था को ज़ीरो से छह साल मान करके चलता है और कभी ज़ीरो से दो साल मान करके चलता है, तो क्या ये आयोग की गलती नहीं है? जब एनसीईआरटी को ही फॉलो करना है आपको तो बिल्कुल सही बात है, आप फॉलो करिए, एनसीईआरटी ही सर्वोपरि होती है। कोई भी पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए उससे सर्वोपरि एनसीईआरटी की बुक होती है। तो जब आप एक बार जीरो से दो साल शैशवावस्था को मान चुके हैं तो फिर इस प्रकार का प्रश्न क्यों दे रहे हैं जिसमें हमें मजबूरी में जीरो से छह साल मानना पड़े शैशवावस्था को लेकर के। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आयोग बहुत गलतियां करता है जिसकी वजह से लगातार भर्तियां और यूपी टेट की परीक्षाएं कोर्ट में चली जाती हैं। ठीक है, खैर इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए हमें शैशवावस्था को जीरो से छह साल मान करके चलना होगा, ये हमारी मजबूरी हो गई है। ठीक है, चलिए यहां पर अब हमसे पूछा गया है कि जीरो से छह साल के बच्चे के लिए उत्तम शिक्षण विधि कौन सी है। देखिए पहला दिया गया मॉन्टेसरी विधि। मॉन्टेसरी विधि में बच्चे जो होते हैं वो अपने कम कमेंद्रियों और ज्ञानेंद्रियों के द्वारा शिक्षा अर्जित करते हैं। इसमें ही विभिन्न प्रकार के जो कार्डबोर्ड होते हैं उस पर उंगली फेरना, रेत में उंगली फेरना, अपने उंगलियों पर कंट्रोल पाना, ये सभी चीज़ें सिखाई जाती हैं। खेल के माध्यम से बच्चे को स्वतंत्र वातावरण देकर के सीखने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो ये मॉन्टेसरी विधि का तो प्रयोग किया जाता है प्राइमरी प्री प्राइमरी में, यानी कि कक्षा तीन से लेकर के छह के बीच में। ठीक है, ये प्री प्राइमरी का स्टेज आप राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में भी देखे होंगे कि आंगनबाड़ी के माध्यम से पढ़ाए जाने की बात की जाती है। और ये प्राइवेट स्कूल में अगर आप जाएंगे तो पहले आप नर्सरी की बात करते हैं, उसके बाद से लोअर किंडरगार्टन की बात करते हैं यानी एलकेजी, उसके बाद से अपर किंडरगार्टन की बात करते हैं यानी कि यूकेजी की बात करते हैं। तो ये प्लेवे स्कूल आप समझते हैं, समझ सकते हैं प्राइ, प्राइवेट में, और सरकारी में तो आप आंगनबाड़ी के माध्यम से जानते ही हैं। तो ये मॉन्टेसरी विधि का प्रयोग किया जाता है। दूसरा देखिए खेल विधि का प्रयोग किया गया, तो ये भी खेल विधि के माध्यम से भी बच्चों को पढ़ाया जाता है। और किंडरगार्टन तो इसके नाम में ही, नाम में ही है कि एल के जी और यू के जी, जो केजी है उसका फुल फॉर्म होता है किंडरगार्टन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी भी यहां पर बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा, यानी ए, बी और सी तीनों विकल्प सही है। अब तीनों विकल्प तो हम लोग चुन नहीं सकते, इसलिए हमारी मजबूरी हो गई कि हमें ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना होगा। ये सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था बाल विकास में, बाल विकास में किस पर जोर दिया जाता है, यह प्रश्न में हमसे पूछा जा रहा है। देखिए बाल विकास के अंतर्गत बच्चे के सर्वांगीण विकास की बात की जाती है, यानी उसका शारीरिक विकास की भी बात होगी, उसके संवेगात्मक विकास की भी, उसके संज्ञानात्मक विकास की भी बात होगी। अब संज्ञानात्मक विकास कैसे होगा? जाहिर सी बात है किस शिक्षण विधि का हम लोग प्रयोग कर रहे हैं, जितना अच्छा शिक्षण विधि एज ए टीचर हम लोग प्रयोग करेंगे, बच्चे का सर्वांगीण संज्ञानात्मक विकास उतनी ही अच्छी ढंग से होगा। यानी कि ये विधियों पर निर्भर करता है और विधि क्या है, प्रोसीजरल अप्रोच होता है, यानी ये प्रक्रिया पर बल देती है। तो ये बात तो बिल्कुल सही हो गई। दूसरा देखिए, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल देता है, बिल्कुल सही बात है। यानी कि बच्चा जो कुछ भी अपने वातावरण में देख रहा है, अपने परिवेश में देख रहा है, जो कुछ भी प्रत्यक्ष देख रहा है, उससे उसको क्या हो रहा है, अनुभव प्राप्त हो रहा है, और अनुभव के वजह से उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है, और व्यवहार में परिवर्तन को ही तो सीखना बोलते हैं, अधिगम बोलते हैं। और अधिगम जो कुछ भी बच्चे को जानकारी मिल गई वो उसके संज्ञान में चला गया, यानी सीधे तौर पर यह संज्ञानात्मक विकास से जुड़ा हुआ है, तो ये भी हमारा उत्तर होगा। साथ ही साथ वातावरण की बात करें तो ये बच्चे के शारीरिक विकास से भी जुड़ा हुआ है डायरेक्टली। जैसे कि नेपाल के लोगों की बात करें तो वहां के लोगों की हाइट कम रह जाती है, और अमेरिका की बात करें तो वहां के लोगों की हाइट अपेक्षाकृत नेपाल की तुलना में बड़ी होती है। क्यों ये ऐसा होता है? वातावरण के प्रभाव की वजह से। आप लोग देखेंगे कि अन्य देशों में जैसे चाइन, चाइना की बात करें तो वहां के लोगों की आंखें छोटी-छोटी हो जाती हैं। तो ये सब क्या है? वातावरण का ही तो प्रभाव है। यानी कि बच्चे के विकास पर पूरी तरीके से वातावरण और अनुभव का प्रभाव पड़ता है। तो ये भी बात बिल्कुल सही हो गई। तीसरा देखिए, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। जब बच्चा माता के गर्भ में आया हुआ है उस समय से लेकर के किशोरावस्था तक पूरी अवस्था का अध्ययन बाल विकास के अंतर्गत किया जाता है। तो ये भी बात बिल्कुल सही हो गई। अब तीनों विकल्प तो हम लोग टिक करेंगे नहीं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी पर इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। तो बाल विकास का अध्ययन किन किन क्षेत्रों में किया जाता है, ये प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है। पहला दिया गया बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन। तो बाल विकास के ही अंतर्गत हम लोग शैशवावस्था की बात करते हैं, बाल्यावस्था की बात करते हैं और किशोरावस्था की बात करते हैं। और उसमें भी अंदर सब डिवीजन किया हुआ है, जैसे कि बाल्यावस्था को भी तीन भागों में बांटा गया है, पहले पूर्व बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था। तो ये सभी विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन बाल विकास के ही अंतर्गत तो होता है, तो ये बात तो बिल्कुल सही हो गई। दूसरा दिया गया वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चे का जो विकास होता है वो जिस वातावरण में रह रहा है और उसकी जो आनुवांशिकता थी, आनुवांशिकता क्या होती है, जो बच्चे के जन्म के समय उसके माता-पिता के द्वारा गुण मिले हुए, इन दोनों के अंतःक्रिया का परिणाम होता है बच्चे का विकास यानी डेवलपमेंट। यानी कि ये भी बिल्कुल सही हो गया, इस पर भी एक तरीके से बाल अध्ययन का क्षेत्र होता है ये, तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। तीसरा देखिए व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन, बिल्कुल सही बात है। अब व्यक्तिगत विभिन्नता होती क्यों है, देखिए क्योंकि प्रत्येक बच्चे के के लिए जो आनुवांशिकता है वो अलग-अलग होगी, आनुवांशिकता अलग है, इसके अलावा प्रत्येक बच्चे का वातावरण अलग होगा, प्रत्येक बच्चे के घर के परिवार का परिवेश अलग है, इसलिए प्रत्येक बच्चे इंडिविजुअल डिफरेंसेस लेकर के आगे बढ़ते हैं। अगर जुड़वा बच्चे भी हैं तो वहां पर जो उनका आनुवांशिकता है वो कॉमन हो सकता है, लेकिन वातावरण कॉमन कभी हो ही नहीं सकता, इसलिए यहां पर व्यक्तिगत विभिन्नता होगी ही होगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए, आपके मन में आ रहा होगा कि जुड़वा बच्चे हैं तो उनकी आनुवांशिकता एक हो गई, उसके बाद से अगर एक ही परिवार में वो लोग रह रहे हैं तो आपको लग रहा होगा कि उनका वातावरण कॉमन हो गया। नहीं, देखिए उनका जो संगति है, हो सकता है कि उसके दोस्त अलग हैं, उसके दोस्त अलग हैं, तो उसमें जो संगति है वो कैसा व्यवहार करते हैं। कई बच्चे क्या होता है कि संगति में बिगड़ जाते हैं, तो संगति पर भी तो निर्भर करेगा ना, तो इसलिए ये भी इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। इसके अंतर्गत हम लोग व्यक्तिगत विभिन्नता का अध्ययन करते हैं। अब तीनों विकल्प तो हम लोग टिक नहीं कर सकते, इसलिए ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित यानी कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट रहता है का सिद्धांत है। तो चौथे विकल्प से अगर हम लोग शुरुआत करें तो दिया गया है मैकडूगल का। तो मैकडूगल ने जो सिद्धांत दिया था वो संवेग और चौदह मूल प्रवृत्तियों के बारे में उन्होंने बताया था, तो ये तो हमारा उत्तर होगा नहीं। दूसरा देखिए हैरिसन, तो ये भी उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए लैमार्क, तो लैमार्क का जो सिद्धांत था उसका नाम है उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर डी, माफ कीजिएगा ऑप्शन नंबर सी, डार्विन का सर्वाधिक उपयुक्त जीवित का सिद्धांत ये है। यानी कि देखिए जो प्रकृति होती है वो सर्वाधिक उपयुक्त को चुनती है जीवित रहने के लिए, यानी कि प्रकृति अपने में लगातार परिवर्तन कर रही है और जो प्रकृति के साथ अपने आप को ढाल लेगा वही जीवित रह पाएगा। ये किसने कहा था? डार्विन ने कहा था। और यही सिद्धांत हमसे पूछा गया था सर्वाधिक उपयुक्त जीवित का, तो ये किसके द्वारा दिया गया? डार्विन के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, बिने साइमन परीक्षण द्वारा मापा जाता है। तो बिने साइमन परीक्षण बुद्धि के मापन के लिए इन्होंने अपना प्रयोग किया था, तो ऑप्शन नंबर ए सामान्य बुद्धि का यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। कौन कौन से कारक हैं जो कि संवेगात्मक विकास को प्रभावित करते हैं? ध्यान से समझिएगा। संवेगात्मक विकास में क्या होता है? बच्चे में संवेग यानी कि इमोशंस का विकास होता है। अब देखिए पहला विकल्प दिया गया है शारीरिक स्वास्थ्य। अगर मान लीजिए कि कोई एक बालक है जो कि हमेशा बीमार रहता है, शारीरिक तौर पर स्वस्थ नहीं है, तो जाहिर सी बात है वो हमेशा दुखी रहेगा, क्योंकि उसे हमेशा दर्द का एहसास होगा, जिसकी वजह से वो हमेशा कष्ट में रहेगा। इसलिए क्या होगा उससे? उससे ये होगा कि बच्चे में हमेशा दुखी वाली भावना उत्पन्न होगी, यानी इमोशन जनरेट होगा, यानी कि ये सीधे तौर पर बच्चे के संवेगात्मक विकास को प्रभावित कर रहा है, क्योंकि बच्चा हमेशा दुखी अवस्था में रह रहा है, तो ये तो प्रभावित करेगा। दूसरा देखिए मानसिक योग्यता। अब देखिए कोई एक बालक बहुत ज्यादा योग्य है और दूसरा बालक मानसिक रूप से उतना योग्य नहीं है, तो कक्षा के अन्य बच्चे हो सकता है कि उसका मजाक उड़ाए, जिसकी वजह से बच्चे में निगेटिव इमोशन जनरेट हो रहा है, यानी कि जाहिर तौर पर मानसिक योग्यता भी कहीं ना कहीं कारक होती है संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने के संदर्भ में। तीसरा विकल्प दिया गया है थकान। तो थकान के कंडीशन में क्या होता है कि हमें थका थका हुआ हम महसूस करते हैं और उस कंडीशन में जैसे कि जब हम लोग खुशी की मुद्रा में रहते हैं तो पार्टी के मूड में रहते हैं, तो जब हम लोग थके हुए हैं तो हमारे, हम चाह कर भी पार्टी नहीं कर सकते हैं, यानी कि हमारे अंदर जो संवेग है वो कैसे कंट्रोल हो रहे हैं, थकान की वजह से भी कंट्रोल हो रहे हैं, यानी ये भी डायरेक्टली इसको प्रभावित करेगा, यानी थकान भी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब तीनों विकल्प तो हम लोग चुन नहीं सकते, इसलिए हमारी मजबूरी हो गई कि ऑप्शन नंबर डी ये सभी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है, उक्त कथन है। तो ये कथन हरलॉक का है, ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार करने की योग्यता, यानी कि समाज जो हमसे चाहता है उसके अनुरूप हम लोग अनुक्रिया करें, ये बोला था हरलॉक ने। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या होता है? तो सीखने का परिभाषा, अधिगम का परिभाषा ये कहता है कि हमारे प्रयास के माध्यम से जो हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है उसे हम लोग सीखना या फिर अधिगम कहते हैं। बाकी के विकल्पों पर अगर हम लोग चर्चा करें, दिया गया है व्यक्तित्व, व्यक्तिक समायोजन, यानी कि एडजस्टमेंट की बात की जा रही है। तो जब हम समाज में एडजस्टमेंट कर पा रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं हमारे व्यवहार में परिवर्तन हुआ, इसलिए ये कहीं ना कहीं पहले से इसमें इंक्लूडेड है। अब जो कुछ भी हमने ज्ञान को अर्जित किया, जो कुछ जो कुछ भी हमने ज्ञान को सीखा, अर्जित किया, वो क्या है, उससे हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है, यानी कि बी वाला भी इसमें इंक्लूडेड है। और कोई भी अर्जन, जैसे कि कम्युनिकेशन स्किल, बच्चा अपने माता-पिता का हूबहू अनुकरण करते करते कम्युनिकेशन स्किल को एक्वायर कर लेता है, अर्जित कर लेता है कौशल को, तो ये भी क्या है, उसके व्यवहार में परिवर्तन हुआ, यानी पहले वो कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहा था, अब कम्युनिकेशन कर पा रहा है, यानी उसके व्यवहार में ही तो परिवर्तन कहा जाएगा। यानी कि तीनों विकल्प पहले से ऑप्शन नंबर सी व्यवहार में परिवर्तन में इंक्लूडेड है, इसलिए ये सभी संकुचित हो जाएंगे और ऑप्शन नंबर सी व्यवहार में परिवर्तन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ यही होता है कि बच्चे के प्रयास के माध्यम से उसके व्यवहार में परिवर्तन हो जाए। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, वाणी दोष नहीं है, इन चारों विकल्पों में से कौन सा वाणी का दोष नहीं है, ये हमसे पूछा जा रहा है। चौथा दिया गया तीव्र और अस्पष्ट वाणी। देखिए अस्पष्ट ये तो वाणी का दोष है, कई लोग क्या होते हैं कि सही से उच्चारित नहीं कर पाते हैं, जिससे जो उनका प्रोनाउंसिएशन है वो स्पष्ट नहीं हो पाता है, क्लियर नहीं हो पाता है, तो ये तो वाणी का दोष माना जाएगा, तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे पूछा गया था कौन सा दोष नहीं है। तीसरा देखिए हकलाना और तुतलाना, ये भी वाणी का दोष है, तो हमारा उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, यहां पर फिर से अस्पष्ट उच्चारण आ गया, यानी कि जब हम कुछ बोल रहे हैं और अगला बंदा स्पष्ट तौर पर हमें सुन करके समझ नहीं पा रहा है, तो फिर ये तो दोष ही है ना, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा धीमी या तेज गति से बोलना, ये जो होता है ये वाणी का दोष नहीं है। जैसे कि हम लोग गति, कई लोग क्या होते हैं कि बहुत तेज गति से बोलते हैं, जल्दी जल्दी बोलते हैं, और कई लोग बहुत आराम से बोलते हैं, तो ये वाणी का दोष नहीं माना जाएगा, ये हमारा उत्तर होगा। क्यों? क्योंकि हमसे पूछा गया था कि कौन सा वाणी का दोष नहीं है, तो धीमी या तेज गति से बोलना वाणी का दोष नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। अभी इसी पेपर में जस्ट पहले मैंने आपको बताया था कि बच्चे अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं, यानी कि बच्चे को आप बताएँगे गांधी जी के मूल्यों के बारे में कि वो अहिंसा पर चलते थे, तो बच्चा उसमें इंटरेस्ट ही नहीं लेगा। जब आप अपने व्यवहार के माध्यम से एज ए टीचर हम, हम उनको बच्चों को एक तरीके से अपने व्यवहार में वो सभी चीजें करके दिखाएँगे, तब वो बच्चा उसको अच्छे तरीके से अनुकरण के माध्यम से सीखता है। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया मूल्यों के महत्व को बताना। आप कितना भी बता लीजिए बच्चा उसके महत्व को नहीं समझेगा, क्योंकि बच्चे का स्टेज वैसा होता है कि बच्चा अनुकरण करके सीखता है। जिस तरीके से आपको व्यवहार करते हुए देखेगा, जैसे कि जिस घर में जिस घर में रोज कलह होता है तो वहाँ के बच्चे भी उस प्रकार के झगड़ालू टाइप के बन जाते हैं, और जिस घर में कलह नहीं हो रहा है वहाँ के बच्चे सभ्य बच्चे बन करके निकलते हैं। तो ये कैसे बच्चे सीख रहे हैं? अपने माता-पिता से ही तो सीख रहे हैं, अपने परिवार के सदस्यों से ही तो सीख रहे हैं। यानी कि जिस प्रकार से आप बच्चों के साथ व्यवहार करेंगे उसी प्रकार से उनके भी व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो केवल बताने मात्र से नहीं होगा कि आप घर में दिन भर झगड़ा कर रहे हैं और बच्चों को बता रहे हैं कि बेटा झगड़ा नहीं करना चाहिए, तो वो तो उसके मन में तो ये बैठ गया ना कि यार पापा कर सकते हैं झगड़ा तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो इसलिए केवल बताने मात्र से काम नहीं चलेगा, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, मूल्यों के पालन पालने, मूल्यों के पालन ना करने पर दंडित करना। दंडित करना यहां पर निगेटिव वर्ड है। देखिए, बच्चे को शारीरिक तौर पर या फिर शाब्दिक तौर पर किसी भी प्रकार का दंड नहीं दे सकते। एनसीएफ 2005 इसको पूरी तरीके से निषेध करता है। तो ये विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, अब दो विकल्प गलत हो गया तो उपयुक्त सभी तो होगा ही नहीं, ये तो पहले ही काट दीजिए, एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर सी। देखिए, अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन। मूल्य स्थापन यानी कि उसके व्यवहार में, टीचर के व्यवहार में मूल्य को डालने की बात की जा रही है, यानी जो टीचर है, जो शिक्षक है, वो खुद उस प्रकार से एक तरीके से मूल्यों को प्रदर्शित करेगा अपने व्यवहार के माध्यम से, तब बच्चा अनुकरण के माध्यम से उसको अच्छे तरीके से एक्वायर कर पाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है। फिर से हमसे निगेटिव वाला पूछा गया तो निगेटिव वाला ही हमारा उत्तर होगा। देखिए, मूल्य क्या होते हैं, ये पॉजिटिव सेंस में होता है, जैसे कि दूसरों की मदद करना, अच्छी अच्छी बातें जो होती है, जैसे कि सच बोलना, किसी की सहायता करना, आ, किसी को कष्ट ना देना, ये सभी मूल्य के तौर पर आते हैं। तो जो भी विकल्प निगेटिव सेंस में होगा वो हमारा उत्तर हो जाएगा, क्योंकि वो मूल्य नहीं माना जाएगा। ठीक है, पहला दिया गया आध्यात्मिक मूल्य, तो ये बात बिल्कुल सही है, यानी भगवान में आस्था रखने की बात की जा रही है, तो ये तो पॉजिटिव है ना, तो ये हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। उसके बाद से तीसरा देखिए, नैतिक मूल्य की बात की जा रही है, दूसरों की मदद करना, दूसरों का सहयोग करना, ये सभी चीजें, तो ये तो पॉजिटिव हो गया, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। सांस्कृतिक मूल्य, ये भी बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर आप बात करें ऑप्शन नंबर बी की, येन केन प्रकरणेन धनार्जन का मूल्य, यानी कि कैसे भी करके धन अर्जित करने का मूल्य कहा जा रहा है, तो कैसे भी करके हो सकता है कि कोई बच्चा चोरी करने लगे, वो भी तो धन अर्जित ही कर रहा है, धन अर्जन ही तो कर रहा है, लेकिन क्या चोरी करना मूल्य के अंतर्गत आएगा? नहीं आएगा। इसलिए यहां पर जो ये है ये निगेटिव सेंस में है, और चूंकि हमसे निगेटिव वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, व्यक्तित्व के संगठन का स्वरूप है, तो व्यक्तित्व का संगठन का स्वरूप क्या होता है ये हमसे पूछा जा रहा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा मनोवैज्ञानिक शारीरिक। मनोवैज्ञानिक शारीरिक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, आत्मकेंद्रित व्यक्ति होता है, तो आत्मकेंद्रित का मतलब क्या हो गया, जो अपने में ही खोया रहे, यानी कि अपने में जो खोया रहता है उसे क्या बोलते हैं, अंतर्मुखी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। बहिर्मुखी मतलब कि जो दूसरों से इंटरेक्शन करने में उसको कोई भी दिक्कत ना हो, और उभयमुखी जिसमें अंतर्मुखी और उभयमुखी, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी दोनों की प्रॉपर्टी होती है उसे उभयमुखी बोलते हैं। तो आत्मकेंद्रित अपने में ही खोया रहता है यानी अंतर्मुखी होगा, बाकी के विकल्प यहां पर गलत हो जाएंगे। अगला प्रश्न पूछा गया था, अपने ऊर्जा बल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्तित्व का प्रकार होता है। ऊर्जा बल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करना यानी अपनी शक्तियों को बाहर की तरफ अभिव्यक्त करना, यानी कि सीधे तौर पर ये जो बालक होगा वो समाज में ज़्यादा एक तरीके से इंटरेक्ट करेगा, क्योंकि अपनी शक्तियों को बाहर दिखा रहा है, तो ये ज़्यादा इंटरेक्ट करेगा, यानी ये बहिर्मुखी व्यक्तित्व का होगा। बहिर्मुखी व्यक्तित्व ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कक्षा चार का एक बच्चा सदैव चिंतित एवं कुंठित रहता है, आप क्या करेंगे? देखिए सबसे पहले तो जरूरी यह है कि वो चिंतित क्यों है, कुंठित क्यों है, उसका कारण जाना जाना, क्योंकि एज ए टीचर हो सकता है कि जिस शिक्षण का विधि का हम लोग प्रयोग कर रहे हैं वो बच्चे को समझ में ना आ रही हो, जिसकी वजह से कॉन्सेप्ट ना समझ पाने की वजह से बच्चा चिंतित हो। तो सबसे पहले हमें एज ए टीचर जानना होगा कि बच्चे की चिंता का कारण क्या है। ठीक है, चलिए पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं, उसके अभिभावक से शिकायत करेंगे, तो ये तो बात बिल्कुल निगेटिव हो गई। पहले हमें पता करनी होगी कि बच्चा आखिर चिंतित क्यों है, हो सकता है उसको कॉन्सेप्ट ही ना समझ में आ रहा हो। दूसरा देखिए, मनोचिकित्सक के पास ले जाएंगे, तो यहां पर चिंता का कारण कोई एक छोटी सी घटना भी हो सकती है, तो उसके लिए डायरेक्टली हम डॉक्टर के पास, मनोचिकित्सक के पास थोड़ी ले जाकर के जाएंगे, तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया। चौथा देखिए, उसे उसके भाग्य पर छोड़ देंगे, ये तो बिल्कुल ही निगेटिव है। एक ही विकल्प बचा, स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वहन करेंगे। परामर्शदाता यानी कि उसकी काउंसलिंग करने की बात की जा रही है कि एज ए टीचर हम बच्चे से पूछेंगे कि बेटा आप क्यों चिंतित हैं, आप क्यों परेशान हैं, आपकी परेशानी का कारण क्या है, तो वो बताएगा, थोड़ा सा हमें हिंट मिलेगा, उसके बाद से हम उस पर कुछ एक्शन ले सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले उसकी प्रॉब्लम को जानेंगे और उसकी प्रॉब्लम को जानने के लिए परामर्शदाता की भूमिका का निर्वहन करेंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है।
अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है। फिर से निगेटिव पूछा गया है, चारों विकल्प में कौन सा भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहला विकल्प दिया गया है अनुबंधन का सिद्धांत। अनुबंधन क्या होता है? जैसे देखिए भाषा विकास के बारे में पूछा गया है, जैसे बच्चे को अल्फाबेट कैसे सिखाया जाता है, अल्फाबेट कैसे सिखाया जाता है, तो बच्चे को सिखाया जाता है ए फॉर एप्पल। बच्चा बचपन से पढ़ रहा है कि ए फॉर एप्पल। अब बच्चा अपने परिवेश में एप्पल देखा ही होगा, एप्पल खाया ही होगा प्राइमरी में जाने से पहले, तो जो कुछ भी बच्चे ने देखा है उसको अनुबंधित किया गया इस लेटर से। जो बच्चा देखा था उसको अनुबंधित किया गया इस लेटर से। ये बच्चा प्रत्यक्ष तौर पर देखा हुआ है और देखे हुए चीज से अनदेखी हुई चीज को कहीं ना कहीं जोड़ा गया है, अनुबंधित किया गया है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है, ये भाषा विकास का सिद्धांत होता है, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। उसके बाद से देखिए अनुकरण का सिद्धांत। जैसे बच्चे का जन्म जब परिवार में होता है तो वो माता-पिता के द्वारा बोली जा रही भाषा का हूबहू अनुकरण कर लेते हैं, अनुकरण करते करते उस भाषा को बोलना सीख जाते हैं, यानी अर्जित कर लेते हैं। तो ये अनुकरण का सिद्धांत तो होता है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए परिपक्वता का सिद्धांत। परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी की बात की जा रही है, तो जिस प्रकार से शब्दों को पहले धीरे-धीरे वर्णों को सीखेगा, उसके बाद से शब्दों को सीखेगा, उसके बाद से कई शब्दों को मिलाकर के वाक्यों को बोलना सीखता है, धीरे-धीरे उसमें लैंग्वेज के प्रति मैच्योरिटी आती है और वो भाषा को बोलना सीख जाता है। तो ये भी कहीं ना कहीं परिपक्वता का सिद्धांत भी बिल्कुल विकास का सिद्धांत होता है, भाषा विकास का सिद्धांत होता है। तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे पूछा गया था कौन सा सिद्धांत नहीं है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर सी देखिए अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत, ये भाषा विकास का कोई भी सिद्धांत नहीं होता है, नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। दोस्तों UPTET 2014 प्रश्न पत्र के सीडीपी पार्ट का कंप्लीट PAPER SOLUTION आपने देखा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप अभी तक जितने भी वर्षों में UPTET के पेपर हुए हैं सभी वर्षों के पेपर का कंप्लीट PAPER SOLUTION डिटेल में देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ।